अब सीरिल कुंडली भागे में प्रीता जो है न वो बहुत परेशान है क्या है कि काव्या की शादी वरुन से होने वाली है और वरुन पहले से शादी सुदा है ये प्रीता को पता लग गया है इसे मेरी मानिये प्रीता परेशानी छोड़िये सीधा फंडा फोड कीजे ताकि काव्या की लाइफ तो बर्बाद ना हो प्रीता के मन में आखरकार चल क्या रहा है इतनी परिशान क्यूं है प्रीता अभई प्रीता परिशान हो और करण को पता ना चले ऐसा तो हो नहीं सकता देखिये कैसे करण प्रीता से उसकी परिशानी की वज़ा पूछ रहा है लेकिन चो रास प्रीता ने अपने दिल में दबा के रखा है वो उसने अभी तक किसी को नहीं बताया दरसल प्रीता ने देख लिया है वरुन और उसकी वाइफ को एक साथ हम आपको बता दे कि वरुन की ओर्डरी शादी हो चुकी है और यहां प्रीता ने रंगे हाथ पकड़ लिया है वरुन और उसकी वाइफ को प्रीता ने दोनों को चुपके चुपके मिलते हुए देख लिया है अब है सीरिल की बहु की आँखों से कुछ चुप सकता है क्या प्रीता तो अब इसी सोच में डूबी हुई है कि आखरकार सच क्या है जहां एक और घर में कावया की मेहंदी हो रही है सभी लोग बेहत खुश हैं उसमें अगर वरुन का सच इस तरीके से बाहर आएगा तो कावया का तो दिल तूट जाएगा कही न कही नी प्रॉपर वाइफ है उसकी पहले और उनकी एक्स वाइफ है और कुछ तो ये ड्रामा क्रियेट कर रहे हैं हमारी फैमली है भी तो बहुत बड़ी ना बड़े लोग हैं हमारे बहुत दुश्मन है all over इंडिया तो ये बेटियों की शादियों में निकल कर आते हैं सारे दुश्मन वैसी मेरी शादी में भी निकल कर आगे अब देखते हैं क्या होता है लेकिन हम तो इतना जानते हैं कि प्रीता चैल से बैटने वालों में से नहीं है वो सच का पता लगा कर ही रहेगी अब वरुन और उसकी मा चाहे कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन वो प्रीता की नजरों से बच नहीं पाएंगे मुबै से प्रिया धबरे के साथ एबिपी निउस रिपोट